कारगिल युद्ध का प्लान बनाने वाले, धोनी की लहराती जुल्फों के फैन और नवाज शरीफ सरकार का तख्ता पलट करने वाले, खुद को राष्ट्रपति घोषित करने वाले पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति जनरल Pervez Musharraf का दुबई में निधन हो गया है। मुशर्रफ को दिल और किडनी से संबंधी समस्याएं थीं। आज बात होगी उसी शख्स की जो जिस देश में तानाशाह बना उसी देश में उसको मौत की सजा मिली। नमस्कार, आप देख रहे हैं JBT Live और मैं हूं आप सभी के साथ कृतिका भटनागर। क्या आप जानते हैं कि Pervez Musharraf का जन्म दिल्ली में हुआ? ये बात सच है। 11 अगस्त 1943 को दिल्ली के दरियागंज में मुशर्रफ का जन्म हुआ, लेकिन भारत विभाजन के बाद उनका परिवार कराची जाकर बस गया। बाद में वे पाकिस्तान के राष्ट्रपति और सेना प्रमुख बने। 1999 में नवाज शरीफ की लोकतांत्रिक सरकार का तख्ता पलटकर मुशर्रफ ने पाकिस्तान की बागडोर संभाली और 20 जून 2001 से 18 अगस्त 2008 तक पाकिस्तान के राष्ट्रपति रहे। अप्रैल से जून 1999 तक भारत और पाकिस्तान के बीच हुए करगिल युद्ध के दौरान Pervez Musharraf सुर्खियों में आए, क्योंकि उस दौरान मुशर्रफ ही पाकिस्तान के सेना प्रमुख थे और उसी दौरान उन्होंने भारत को कई ऐसे जख्म दिए जिसे कभी भुलाया नहीं जा सकता। जनरल Pervez Musharraf 1961 में पाकिस्तानी सेना में शामिल हुए थे। वे एक शानदार खिलाड़ी भी रहे। 1965 में उन्होंने अपने जीवन का पहला युद्ध भारत के खिलाफ लड़ा और इसके लिए उन्हें पाकिस्तान सरकार द्वारा वीरता का पुरस्कार भी दिया गया। उनके नेतृत्व में 1971 में हुए दूसरे भारत पाकिस्तान युद्ध में पाकिस्तान को हार का मुंह देखना पड़ा। 1999 में करगिल युद्ध के दौरान भी पाकिस्तान को दुनिया के सामने शर्मिंदा होना पड़ा था। जनरल Pervez Musharraf कारगिल युद्ध के वक्त पाकिस्तान के सैन्य प्रमुख थे। ऐसा माना जाता है कि उन्होंने इस युद्ध को लेकर तत्कालीन प्रधानमंत्री नवाज शरीफ को भी अंधेरे में रखा था। कहा जाता है कि पाकिस्तानी वायुसेना और नौसेना को मुशर्रफ की जंग के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं थी। जब भारतीय सेना ने मुंहतोड़ जवाब दिया तो पाकिस्तान के हुक्मरान को जनरल मुशर्रफ के धोखे की मार का एहसास हुआ। बहुत कम लोग जानते होंगे कि मुशर्रफ को क्रिकेट का भी बड़ा शौक था। साल था 2005 और 2006, जब भारतीय टीम पाकिस्तान दौरे पर गई थी। उस वक्त Pervez Musharraf ही पाकिस्तान के राष्ट्रपति थे। भारतीय और पाकिस्तानी टीम का मुकाबला लाहौर के गद्दाफी स्टेडियम में हुआ और भारत ने पाकिस्तान को 5 वनडे सीरीज में 4-1 से हरा दिया था। इस मैच में पाकिस्तान ने 288 रन बनाए थे। वनडे सीरीज का तीसरा मैच लाहौर में खेला गया और भारत ने महेंद्र सिंह धोनी की पारी के कारण मैच जीत लिया था।
हुआ कुछ यूं कि मैच के बाद प्रेजेंटेशन के दौरान Pervez Musharraf भी वहां मौजूद थे। उन्होंने टीम इंडिया को सीरीज जीत के साथ ही धोनी को स्पेशल पारी के लिए बधाई दी। उन्होंने माही को एक खास सलाह दी और कहा कि तारीफ करते हुए उन्होंने कहा कि मैंने मैदान पर कई पोस्टर देखे जिसमें आपको हेयर कट की सलाह दी गई है, लेकिन आप अगर मेरी राय मानेंगे तो आपको बाल नहीं कटवाने चाहिए क्योंकि आप इस हेयर स्टाइल में काफी अच्छे लगते हैं। यह सुनकर धोनी भी अपनी हंसी नहीं रोक पाए। तो ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए आप जुड़े रहिए JBT live के साथ। नमस्कार।